हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है gk 4 genius चैनल में। अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में बेल आइकन है उसको दबा दीजिए, जिससे कि कोई भी नई वीडियो आएगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। अच्छा दोस्तों, हम कर रहे हैं top 100 general knowledge quiz for all exam और दोस्तों ये पार्ट 5 है और आपको ये PDF चाहिए तो दोस्तों टेलीग्राम से मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। दिल्ली की सुल्तान रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों शम्स उद दिन उल इल्तुतमिश की पुत्री थी। दिल्ली सुल्तान की रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? शम्स उद दिन इल्तुतमिश की पुत्री थी। अगला क्वेश्चन, मंदिरों की पुण्य भूमि भारत के किस राज्य को कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों मंदिरों की पुण्य भूमि कहा जाता है तमिलनाडु को। तमिलनाडु की कैपिटल हो जाएगी चेन्नई और यहाँ के गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और चीफ मिनिस्टर हो जाएंगे इदप्पी के पलानीस्वामी। और ये दोस्तों ये तमिलनाडु डे मनाया जाता है 1 नवंबर 1956 को और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है 38। अगला क्वेश्चन, महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों वाई बी चौहान थे महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री, वाई बी चौहान। और महाराष्ट्र डे मनाया जाता है दोस्तों 1 मई 1960 में को मनाया जाता है ये, और 1 मई को। और दोस्तों यहाँ की कैपिटल है मुंबई और विंटर में है नागपुर। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर 36 हैं और गवर्नर है भगत, भगत सिंह कोश्यारी, चीफ मिनिस्टर हैं उद्धव ठाकरे, ठीक है। और डिप्टी चीफ मिनिस्टर हो जाएंगे अजित पवार महाराष्ट्र के। और भारत का मैनचेस्टर किससे कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है अहमदाबाद को। और अहमदाबाद दोस्तों गुजरात में है। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर। लार्जेस्ट सिटी हो जाएगी अहमदाबाद। डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे 33। गवर्नर आचार्य देवव्रत और चीफ मिनिस्टर हो जाएंगे विजय रूपानी। और गुजरात दोस्तों फॉर्मेशन हुआ था 1 मई 1960 में। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों बिहार का शोक कहा जाता है कोसी नदी को। और दोस्तों ये नदियां हैं, इनके ये उद्गम स्थल और ये किस राज्य से, ठीक है। जैसे कि गंगा का उद्गम स्थल गंगोत्री और ये कहाँ पर है? उत्तराखंड। यमुना का उद्गम स्थल यमुनोत्री और इसका जगह है ये उत्तराखंड, ठीक है। ऐसे आप लोग को याद कर लीजिएगा, सारी इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा, ये बिहार दिवस दोस्तों मनाया जाता है 22 मार्च 1912 और यहाँ की capital Patna, largest city Patna, district thirty eight, governor Phagu Chauhan, chief minister Nitish Kumar. ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। भारतीय फिल्म अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा किस राज्य से संबंधित हैं, बताइए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, शत्रुघ्न सिन्हा किस राज्य से संबंधित है? तो बिहार से। अलीगढ़ किस उत्पाद के लिए मशहूर है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, अलीगढ़ प्रसिद्ध है ताले बनाने के लिए, ठीक है। और अलीगढ़ आता है यूपी के अंदर। यूपी यूपी दोस्तों ये 24 जनवरी 1950 को मनाया जाता है। और यहाँ की कैपिटल हो जाएगी लखनऊ। गवर्नर यहाँ पे आनंदीबेन पटेल, चीफ मिनिस्टर हो जाएगा यो, योगी आदित्यनाथ। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। किस भारतीय राज्य में विशाखापट्टनम बंदरगाह स्थित है? इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, विशाखापट्टनम बंदरगाह कहाँ पर है? तो ये दोस्तों आंध्र प्रदेश में। और आंध्र प्रदेश की कैपिटल है दोस्तों अमरावती। यहाँ पे तीन कैपिटल है दोस्तों। और ये राज्य बना था एक अक्टूबर 1953 को। लार्जेस्ट सिटी हो जाएगी विशाखापट्टनम, डिस्ट्रिक्ट है तेरह, गवर्नर यहाँ का विश्वभूषण और chief minister Y S Jaganmohan Reddy. चलते हैं अगले क्वेश्चन में। हमारे सौर परिवार में कितने ग्रह हैं बताइए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, हमारे सौर परिवार में कितने ग्रह हैं? आठ। और ये आठों के नाम ये रहे, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter. आगे के चार हो जाएंगे इनर और, और आगे के जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून हो जाएंगे आउटर प्लेनेट। ठीक है दोस्तों, और ये ड्वार्फ प्लेनेट यहाँ पे लिखा हुआ है प्लूटो, हाउमिया और मैकमैक एराइस। ये सब दोस्तों ड्वार्फ प्लेनेट है। ये क्वेश्चन आ जाता है कि ऑप्शन दे देगा कि ड्वार्फ प्लेनेट का नाम बताइए, तो याद कर लीजिएगा आप लोग। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। भारतीय के डीजल इंजन विनिर्माण इकाई डीजल लोकोमोटिव कहाँ पर स्थित है? डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ स्थित है बताइए, मतलब कि कहाँ पर रेलवे इंजन, डीजल इंजन बनाए जाते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों वाराणसी में। बैसाखी त्यौहार किस धर्म के लोग मनाते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों सिख धर्म के लोग मनाते हैं। और सिख लोग के धर्म ज़्यादा पंजाब में रहते हैं लोग वहाँ पर। तो कैपिटल पंजाब की Chandigarh, largest city Ludhiana, district बाईस, गवर्नर वीपी सिंह बदनौर और चीफ मिनिस्टर कैप्टन अमरिंदर सिंह। ठीक है, लोकसभा की तेरह सीटें, राज्यसभा की सात सीटें। शाहनामा किसकी कृति है बताइए।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, शाहनामा किसकी किताब है ये? ये फिरदौसी के बारे में लिखी हुई है, ठीक है। शाहनामा किसकी कृति है? फिरोद फिरोदोसी, ठीक है, फिरदौसी, सॉरी फिरदौसी की है शाहनामा कृति। मणिपुर की राजधानी क्या बताइए? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल। अरुणाचल प्रदेश की हो जाएगी ईटानगर, असम की दिसपुर और नागालैंड की हो जाएगी कोहिमा, मणिपुर की इम्फाल, मिजोरम की इजुआ इजवाल और त्रि त्रिपुरा की अगरतला, सिक्किम की गैंगटॉक, ठीक है, याद कर लीजिएगा सारे। गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद करवाया गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों 1964 में गोवा को आज़ाद करवाया गया था। गोवा दोस्तों ये कब बना है तो राज ये इसको उनकी फॉर्मेशन ऑफ स्टेट 30 मई 1987 में, ठीक है। यहाँ की कैपिटल पणजी है और largest city Vasco da Gama, district यहाँ पे सिर्फ दो हैं और यहाँ के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक, चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत। अनुच्छेद 370 भारत के किस राज्य में लागू था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों जम्मू कश्मीर में 370 लागू था। जम्मू कश्मीर यूनाइटेड यूनाइटेड बना दोस्तों ये 31 अक्टूबर 2019 को। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है 20, कैपिटल श्रीनगर, ठीक है। यहाँ पर चीफ मिनिस्टर की सीट वैकेंट है दोस्तों, खाली है। और ये यहाँ पे डिटेल इसकी कुछ, भारत सरकार ने 5 अगस्त 2019 को राज्यसभा में एक ऐतिहासिक जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 पेश किया, जिसमें जम्मू कश्मीर राज्य से संविधान का अनुच्छेद 370 हटाया और राज्य का विभाजन जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख के दो केंद्र शासित क्षेत्रों के रूप में करने का प्रस्ताव किया गया। ठीक है दोस्तों, और आप मेरे को बताइएगा, आज का होमवर्क मैं दे रहा हूँ कि जम्मू कश्मीर का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, जिसको पता होगा दोस्तों बता दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और, और कमेंट कर दीजिएगा आंसर, और ये वीडियो को दोस्तों हर जगह शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।